जैसा कि आप सब को पता है कि 23 जुलाई को केंद्र सरकार का बजट आने वाला है जो केंद्र सरकार का बजट होता है वो पूरे देश के लिए होता है पिछले साल 2023 में 45 लाख करोड का बजट केंद्र सरकार ने पूरे देश में खर्चे के लिए रखा था जो केंद्र सरकार या कोई भी राज्य सरकार अपना बजट बनाती है जो पैसा खर्च करती है वो पैसा कहां से आता है वो पैसा देश के लोगों से आता है जो हम और आप टैक्स भरते हैं वो पैसा केंद्र सरकार के पास राज्य सरकारों के पास जाता है और सरकारों की जिम्मेदारी होती है कि हमारे टैक्स के पैसे को हमारे विकास के लिए खर्च करें दिल्ली के लोग भी टैक्स भरते हैं दिल्ली के लोग मेहनत करते हैं काम करते हैं नौकरी करते हैं बिजनस करते हैं दिल्ली के लोग इंकम टैक्स भरते हैं दिल्ली के लोग अपनी खरीद फरोक्त में जी-एस की भरते हैं तो दिल्ली के लोग भी मेहनत करने के बाद ये उमीद करते हैं कि जो टैक्स हम भरते हैं उस टैक्स से हमारा विकास होना जरूरी है, हमारे शहर का विकास होना जरूरी है, हमारे इलाके का विकास होना जरूरी है तो दिल्ली वाले आखिर कर कौन सा टैक्स भरते हैं और कितना टैक्स भरते हैं दिल्ली के लोगों के टैक्स का एक हिस्सा दिल्ली की सरकार के पास आता है जिसमें स्टेट का जी एस्टी कॉंपोनेंट वैट अत्यादी शामिल है ये पिछले साल कि अगर हम इसकी संख्या देखें तो ये 35,000 करोड लास्ट यर दिल्ली के लोगों ने दिल्ली की सरकार को टैक्स दिया ये 35,000 करोड कहां पर लगा जो दिल्ली के लोगों ने दिल्ली की सरकार को पैसा दिया वो दिल्ली की सरकार ने अर्विंद केजरिवाल जी की सरकार ने दिल्ली वालों पर खर्च किया दिल्ली वालों को 24 घंटे बिजली देने में खर्च किया दिल्ली वालों को free बिजली देने में खर्च किया पानी का network unauthorized colonies में पहुँचाने में खर्च किया दिल्ली के बच्चों को अच्छी शिक्षा देने में खर्च किया महला क्लिनिक बनाने में खर्च किया free इलाज देने में खर्च किया दिल्ली में जो हजारों की संख्या में इलेक्ट्रिक बसिज आई हैं महला बसिज आ रही हैं उनको लाने में खर्च किया नए फ्लायोवर्स बनाने में खर्च किया तो जो दिल्ली के लोगों ने दिल्ली की सरकार को टैक्स दिया, जो 35,000 करोड टैक्स दिया, वो दिल्ली के लोगों पर, दिल्ली के विकास पर खर्च हुआ. लेकिन दिल्ली के लोग से दिल्ली सरकार को नहीं, केंद्र सरकार को भी टैक्स देते हैं, दिल्ली, in fact, पूरे देश में, one of the highest income tax payers to the central government है. पिछले साथ, दिल्ली के लोगों ने, income tax में, दो लाक करोड रुपिया केंद्र सरकार को दिया, 2.07 लाक करोड रुपीज, दिल्ली के लोगों से, income tax के तौर पर केंद्र सरकार को गया. इसके अलावा, GST में भी एक दिल्ली के लोगों का हिस्सा होता है, जो केंद्र सरकार को जाता है, इसकी संख्या पिछले साल, 25,000 करोड थी, तो कुल मिलाकर, दिल्ली के लोगों ने, केंद्र सरकार को, 2.32 लाक करोड रुपियों का tax दिया. अब दिल्ली वालों ने जब दिल्ली सरकार को 35,000 करोड टैक्स दिया, तो वो पूरा 35,000 करोड रुपे दिल्ली वालों पर खर्च हो गया. तो अब ये सवाल है, कि जो 2.32 लाक करोड रुपियों, तब आप मान दीजिए, धाई लाक करोड रुपे तकरीबन, जो दिल्ली वालों ने केंद्र सरकार को tax में दिया, उसमें से कितना पैसा दिल्ली पर खर्च हुआ, उसमें से कितना पैसा केंद्र सरकार में दिल्ली को दिया, जीरो, निल बटे सन्नाटा, दिल्ली के धाई लाक करोड रुपे के tax से, दिल्ली के लोगों को एक रुपिया भी नहीं मिला, आज मैं केंद्र सरकार से दिल्ली वालों की तरफ से ये पूछना चाहती, कि दिल्ली के साथ ऐसा सौतेला व्यवहार क्यूं, दिल्ली के लोग जब मेहनत करते हैं, दिल्ली के लोग बिजनस करते हैं, दिल्ली के लोग नौकरी करते हैं, और दिल्ली के लोग इमानदारी से टैक्स देते हैं तकरीबन धाई लाख करोड का टैक्स केंद्र सरकार को देते हैं तो उसमें से एक रुपया भी दिल्ली को क्यों नहीं मिलता है यह आज हम जानना चाहते हैं दिल्ली के अलावा अगर आप और बड़े कॉंट्रिब्यूटर्स देखिए इंकम टैक्स के तो बंबे जो शहर है वो सबसे बड़ा कॉंट्रिब्यूशन करता है इंकम टैक्स का बंबे से केंद्र सरकार को पांच लाख करोड का इंकम टैक्स दाता है और उसके अवज में महराश्ट्रा की सरकार को केंद्र से as share in taxes क्या मिलता है चववन हजार करोड रुपे तो बॉंबे के लोग महराश्ट्रा के लोग जब पांच लाग करोड का tax देते हैं तो उनको केंद्र सरकार से उसके हिस्सें में चववन हजार करोड यानि 54,000 करोड रुपीज बजट में मिलते हैं बैंगलोर के लोग तकरीवन दिल्ली जतना tax देते हैं इंकम टैक्स देते हैं बैंगलोर से भी दो लाख करोड का इंकम टैक्स केंद्र सरकार को जाता है 35,000 करोड शेर इन टैक्सिस के पहत मिलता है यानि जो दो लाख करोड दे रहा है उसको 33,000 करोड केंद्र के बज़िट से शेर इन टैक्सिस के माध्यां से मिल रहा है यानि 10% से भी ज़्यादा दिल्ली वाले भी 2,000,000 करोड इनकम टैक्स देते हैं उसके उपर 25,000 करोड सेंटर जी एस्टी देते हैं लेकिन महराश्ट्रा की तरह जिनको 54,000 करोड मिलता है करनाटिका की तरह जिनको 33,000 करोड मिलता है दिल्ली को एक रुपिया भी केंद्र सरकार से इस 2,000,000 करोड से नह मिलता लेकिन इस बार के बजट में ये दिल्ली वालों की मांग है कि दिल्ली को अपना हक मिलना चाहिए जब दिल्ली के लोग मेहनत करके इमानदारी से टाक्स देते हैं तो हमें हमारे टाक्स का पैसा हमारे शहर के विकास के लिए क्यों नहीं मिलता अगर दिल्ली को अपना ह तह मिलेगा तो दिली में जिस स्पीड से डिवेलोपमेंट दिली सरकार كड़ाया सोफिकी जहे दिली में हम और बैटर और स्वैशिट से रोडे arım सट्रक्चर और फ्लायॉवर इंफ्रस्रक्चर बना सकते हैं फिर आलकौण में और इंवेस्टमेंट कर सकते हैं हम ट्रांसपोर्ट सेक्टर में और इंवेस्टमेंट कर सकते हैं हम दिल्ली को सुन्दर बनाने में इंवेस्टमेंट कर सकते हैं दिल्ली वाले को भीक नहीं मांग रहे हैं दिल्ली वाले अपना हग रहे हैं देखिया हम यह भी नहीं कह र तो ये सही है कि जो देश के और हिस्सें हैं जो दिल्ली की तरह विक्सित नहीं है जहां पर दिल्ली की तरह एकनॉमिक ऑपरचुनिटीज नहीं है दिल्ली का कुछ फैसा देश के अलगलर हिस्सों में भी जाना चाहिए लेकिन ये कैसा नियाए है कि दिल्ली के लोग दो लाक करोड income tax दें 25,000 करोड center को GSP का हिस्सा दें लेकिन हमें दिल्ली वालों को उसमें से एक रुपया भी नहीं मिले क्या आपको लगता है कि ये दुनिया के किसी भी और बड़े पैसा लेती होगी और कहती होगी क्या आपको लगता है कि टोकियो में जपान की सरकार यह कहती होगी कि जितना तुम पैसा कमाओं इसारा पैसा हम रख लेंगे लेकिन हम टोकियो शहर को एक रुप्या भी नहीं देंगे क्या आपको लगता है कि यूके की सरकार यह कहती होगी कि लंडन से जितना टैक्स आता है वो सारा इंलेंड की सरकार रख लेगी और लंडन शहर में एक पैसा भी नहीं लगाएगी मैं आपको दावे के साथ कह सकती हूँ ये दुनिया में किसी भी शहर के साथ, किसी भी राज्य के साथ ऐसा अन्याए नहीं होता जो दिल्ली के साथ हो रहा है ऐसा अन्याय हमारे देश ने अपने इतिहास में एक बार पहले भी देखा है ये अन्याय भारत के साथ होता था जब अंग्रेज भारत पर राज करते थे जब अंग्रेज भारत पर राज करते थे तो जो भी भारत से टैक्स वो वसूलते थे चाहे वो हमारे किसानों से हो, चाहे वो हमारे कारीगरों से हो उसमें से एक रुपया भी भारत के पास नहीं आता था वो सारा पैसा लंदन चला जाता था वो सारा पैसा अंग्रेजों के हाथ में चला जाता था वो ही अन्याएं वो ही अत्याचार आज दिल्ली के साथ हो रहा है कि दिल्ली वाले दो लाख करोड रुपे इंकम टैक्स दे रहे हैं लेकिन हमें उसमें से एक रुपिया भी नहीं मिल रहा है भारतिय जनता पार्टी शासित केंदर सरकार सारा पैसा रख रही है और दिल्ली के साथ सौतेला व्योहार कर रही है